वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, आप लोगों ने कभी क्या कोई ऐसी मूवी देखी है जिसका एंड बिल्कुल आपके सामने ही छूट के रह गया हो? आपने सोचा हो कि काश इसका कोई एंड हो और हम लोगों को इसके बारे में पता चले कि वो अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन ये सब कुछ ऑडियंस के ऊपर ही छोड़ दिया जाए कि जिस तरीके का एंड आप सोच सकते हैं उस तरीके का एंड आप बना लीजिए। आज की कहानी कोई फैंटेसी, कोई एक्शन या कोई एनिमेटेड मूवी से रिलेटेड नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा एनिमे है जो कि इमोशन से भरा हुआ है। हालांकि एनिमे के अंदर गाइस सारी ही एनिमे ऐसी ही रहती है जो कि काफी ज्यादा इमोशन से भरी हुई रहती है। तो आज हम फिर से एक और एनिमे की बात करने वाले हैं और ये भी वन ऑफ बेस्ट एनिमे के अंदर ही आती है। तो इस एनिमे मूवी का नाम है गाइस 5 Centimeters per Second. इस मूवी को तीन पार्ट के अंदर डिवाइड किया गया है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि मैं आपको वापस से स्टार्टिंग के अंदर बता रही हूँ कि इस मूवी का एंड नहीं दिया गया है, बिल्कुल बीच के अंदर ही छोड़ दी गई है। लेकिन अगर आपको लेजेंडरी मूवीज देखने का शौक है तो फिर आपको इस मूवी को अपनी लिस्ट में रखना ही पड़ेगा। मूवी के टाइमलाइन 1991 की है, जहाँ पे स्टार्टिंग के अंदर हमें एक लड़का और लड़की दिखाए जाते हैं। लड़की का नाम ताकाकी और लड़की का नाम शिनोहारा है। ये दोनों ही बच्चे अलग अलग शहरों से इस शहर के अंदर आ गए थे क्योंकि इनके पेरेंट्स का ट्रांसफर हो गया था। दोनों ही बच्चे छोटे छोटे थे, फोर्थ क्लास की बात है। दोनों बच्चे अब अलग अलग स्कूल से आए थे तो इन दोनों के कोई पुराने दोस्त नहीं थे। काफी सारी चीजें दोनों की सिमिलर ही थी, इसी के कारण इन दोनों की बातचीत काफी ज्यादा हुआ करती थी और ये दोनों फ्रेंड्स भी बन गए। लेकिन क्लास के बच्चों को ये चीजें बर्दाश्त कहाँ थी कि ये दोनों बच्चे एक दूसरे के साथ में है और बाकियों के साथ में नहीं है, तो आपस में इन दोनों को ही चिढ़ाने लग जाते हैं कि ये दोनों तो रिलेशनशिप में है। लेकिन इनकी दोस्ती इन चीजों के ऊपर इफेक्ट नहीं होती है। हालांकि दोनों को बुरा तो लगता है, लेकिन फिर भी इन्हें कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। ये दोनों ही बड़े हो गए और अभी भी इनकी फ्रेंडशिप उतनी ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी। एक दिन की बात है जब ये दोनों ही स्कूल से वापस अपने घर की तरफ जा रहे थे। रास्ते के अंदर साकुरा के बहुत बड़े बड़े पेड़ थे और वहाँ की लीव्स नीचे गिर रही थी, जहाँ पे शिनोहारा ताकाकी यानी कि लड़की इस लड़के को बताती है कि क्या तुम्हें पता है कि ये पत्ते 5 सेकंड पर सेकंड की स्पीड से नीचे गिरते हैं और मेरी इच्छा यही है कि मैं हमेशा इन्हें तुम्हारे साथ ही देखूं। कुछ दिनों बाद के अंदर शिनोहारा ताकाकी को कॉल करती है और कॉल पे बहुत ज्यादा रो भी रही थी। वो बताती है कि उसके फादर का बहुत दूर ट्रांसफर हो गया है और उसे जल्द ही यहाँ से जाना पड़ेगा, वो वापस इस सिटी में नहीं आ सकती है और आगे की स्टडीज भी वो वहीं कंटिन्यू करेगी। तकाकी भले ही छोटा था लेकिन तो भी शिनोहारा को बहुत ज्यादा पसंद किया करता था और बचपन से शिनोहारा के दूर जाने से वो डिप्रेस रहने लगा। किसी भी काम में उसका मन नहीं लगता, पढ़ाइयों में भी कुछ खास ध्यान नहीं था, स्कूल के अंदर कुछ उसके ज्यादा दोस्त थे नहीं और अब तो वो स्कूल में भी बिल्कुल अकेला हो गया था। लेकिन कुछ टाइम के बाद में शिनोहारा का तकाकी को एक लेटर आता है। तकाकी जब लेटर को पढ़ता है तो हद से ज्यादा खुश हो जाता है और उसके बाद में वो खुद लेटर लिखता है, जिसके बाद में इन दोनों की कम्युनिकेशन लेटर के थ्रू स्टार्ट हो जाती है। अब अगर ये नाइनटीज का टाइम है गाइस तो ऑब्वियस बात है फोन तो थे नहीं, वो लेटर्स का जमाना था, तो यहाँ पे ये दोनों लेटर से ही काम चला रहे थे। फिर से कुछ टाइम और ज्यादा बीत जाता है, जिसके बाद में तकाकी के खुद के फादर बताते हैं कि उनका भी ट्रांसफर होने वाला है और वो इस शहर से और भी दूर जा रहे थे। जिसके बाद में तकाकी शिनोहारा से अपनी दूरी को काउंट करता है और जहाँ पे उसका ट्रांसफर होने वाला है, उसके फादर का ट्रांसफर, वहां से दूरी काउंट करता है तो पता चलता है कि वो आइलैंड तो और ज्यादा दूर है, यानी कि वो शिनोहारा से बहुत ही ज्यादा दूर हो जाएगा। वो सोचता है कि अगर वो इतनी दूर चला जाए तो उससे पहले वो शिनोहारा से मिलके ही जाएगा।
इस वक्त उसकी कुछ खास ज्यादा एज थी नहीं, लेकिन फिर भी वो शिनोहारा से मिलने के लिए अपनी सारी प्लानिंग करता है, रेलवे के रूट वगैरह चेक करता है और जाने की सब कुछ प्लानिंग कर लेता है और ये सब कुछ एक लेटर में भी लिख देता है। तकाकी के अकॉर्डिंग शिनोहारा के पास जब वो पहुंचेगा तब तक शाम के सात बज जाएंगे और शिनोहारा भी बहुत ज्यादा खुश थी कि फाइनली वो तकाकी से मिलने वाली है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम तब आती है जब तकाकी ट्रेन को ले तो लेता है, उसमें बैठ तो जाता है, लेकिन स्नोफॉल स्टार्ट हो जाता है और वो भी हद से ज्यादा। जैसे जैसे स्टेशन आगे बढ़ते जा रहे थे वैसे वैसे स्नोफॉल बढ़ता ही जा रहा था। इसी के कारण बीच बीच में ट्रेन को रोकना पड़ रहा था और इसी के साथ में बर्फ को हटाई जा रही थी। इस चक्कर के अंदर काफी ज्यादा देरी हो जाती है और ट्रेन भी बहुत ज्यादा लेट हो जाती है। तकाकी ऊपर से पहली पहली बार ही इतनी दूर तक ट्रेवल कर रहा था क्योंकि वो छोटा ही था, इतना ज्यादा बड़ा नहीं था, तो उसे हेजिटेशन भी हो रही थी, डर भी लग रहा था, नर्वस भी था। तकाकी तभी अपने पास में से एक लेटर निकालता है जो कि उसने शिनोहारा के लिए लिखा था। उसके अंदर उसने अपनी सारी फीलिंग्स भी लिख रखी थी। वो अपने पॉकेट के अंदर इसको डाल ही रहा था, लेकिन गलती से हवा चलने के कारण वो लेटर वहां से उड़ जाता है और बाहर निकल जाता है। तकाकी ने शायद बहुत अच्छी अच्छी चीजें लिखी थी उसके अंदर, लेकिन उसकी किस्मत खराब थी कि वो लेटर उसे काफी ज्यादा दूर चला गया और शायद शिनोहारा को वही चीजें मुंह से नहीं बता पाता। दूसरी जगह कोई आपका वेट कर रहा है और आप यहाँ पे एक जगह ट्रेन के अंदर चल रहे हैं, तो वो एक टाइम पास आउट होना बहुत ज्यादा टफ था। तकाकी को लग रहा था कि शायद शिनोहारा यहाँ पे होगी भी या नहीं होगी या फिर चली गई होगी, लेकिन उसका वेट तब जाके खत्म होता है जब वो जैसे स्टेशन से उतरता है तो शिनोहारा वहाँ पे अभी तक इतनी रात के अंदर भी वेट कर रही थी। वो उसके पास जाता है और उसे आवाज देता है। शिनोहारा तो बस तकाकी का जैकेट पकड़ के एकदम से जोर से रोने लग जाती है क्योंकि उसे भी यही लग रहा था कि कहीं तकाकी को कुछ हो तो नहीं गया या फिर आखिर वो इतना लेट कैसे हो गया। जिसके बाद हम देखते हैं कि शिनोहारा तकाकी के लिए बहुत सारा खाना लेकर आई थी। ये दोनों साथ में अच्छा खासा टाइम स्पेंड करते हैं, खाते हैं, लेकिन अब टाइम हो गया था रेलवे स्टेशन की बंद होने का, तो स्टेशन मास्टर इन दोनों को यहाँ से जाने के लिए कहता है। ये दोनों ही एक ऐसे ट्री के पास में जाते हैं जो कि चेरी ब्लॉसम का ही था। हालांकि सीजन तो नहीं था तो इसके ऊपर आइस बॉल्स बने हुए थे, छोटी छोटी सी ये बर्फ की बूंदे, ओस की बूंदे इनके ऊपर ही आके गिर रही थी और ऐसा ही लग रहा था कि जैसे ये साकुरा के ट्री के नीचे ही खड़े हैं और चेरी ब्लॉसम के जो पत्ते हैं इनके ऊपर गिर रहे हैं। इसी के बाद ये दोनों काफी ज्यादा क्लोज आ जाते हैं, एक दूसरे को किस करते हैं और उसके बाद में और पास के अंदर एक छोटा सा घर बना हुआ था वहीं पे अपनी नाइट स्पेंड करते हैं। तकाकी खुश होने के साथ साथ में हद से ज्यादा डिप्रेस भी था क्योंकि यही वो मोमेंट था कि अगले दिन उसे ये कुछ भी नहीं मिलने वाला है। अगले दिन वो शिनोहारा से बहुत ज्यादा दूर हो जाएगा और शायद पता नहीं कब मिल पाएगा। शिनोहारा भी इसी कश्मकश के अंदर थी और सीधा तकाकी को गले से लगा लेती है। अब अगले दिन तकाकी की ट्रेन थी जहाँ पे शिनोहारा उसके साथ में ही आई थी उसे बाय बोलने के लिए। ये दोनों ज्यादा बात कर भी नहीं पाते और तभी तकाकी की ट्रेन स्टार्ट हो जाती है और वो यहाँ से निकल जाता है। पता चलता है कि शिनोहारा ने भी एक लेटर लिखा था और उसने भी काफी सारी फीलिंग्स वगैरह ऑब्वियसली बातें लिखी रखी होगी, लेकिन वो भूल जाती है और वो भी तकाकी को नहीं दे पाती। पता चलता है कि ये था इस कहानी का पहला हिस्सा। इसके बाद में शुरू होता है इस कहानी का दूसरा हिस्सा। अब यहाँ पे हमें तकाकी तो दिखाया जाता है, लेकिन उसी के साथ में एक और लड़की को दिखाया जाता है। इस लड़की का नाम कनाया था। हालांकि यहाँ पे लव ट्रायंगल तो नहीं दिखाया गया है, लेकिन फिर भी एक विजिबल सा ट्रायंगल तो है यहाँ पे। अब जब तकाकी का काफी दूर ट्रांसफर हो गया था तो वो एक नए स्कूल के अंदर जाता है। जब पहली बार तकाकी अपने नई क्लास के अंदर आता है तभी वहाँ पे उसे कनाया देखती है और इस लड़की को देखते ही कहीं ना कहीं उसे क्रश हो जाता है और वो उसे पसंद करने लग जाती है। कनाया भी कुछ खास ज्यादा बात नहीं किया करती थी, बल्कि छुप छुप के तकाकी को देखा करती थी। आखिरकार कनाया ने तकाकी से बात करना शुरू करा और तकाकी को भी समझ में आता था कि कनाया भी एक अच्छी लड़की है, इसी के कारण वो बीच बीच के अंदर बात वगैरह कर लिया करता था।
तकाकी ने एक नई एक्टिविटी ज्वाइन करी थी जो कि आर्चरी की थी, तो वो अपनी क्लासेस वगैरह जाया करता था और कनाया उसका वेट किया करती थी कि कब उसकी क्लासेस खत्म होगी और कब ये दोनों एक साथ में घर जाएंगे। उस वक्त इन दोनों के पास में स्कूटर टाइप की चीज थी तो दोनों एक साथ में घर भी आया करते थे। तो तकाकी को कनाया के साथ में आना पसंद भी था कि साथ में एटलीस्ट जाने के लिए कोई है। कनाया देखा करती थी कि उस वक्त तकाकी के पास में फोन था और वो फोन के अंदर हमेशा से मैसेजेस टाइप किया करता था, लेकिन किसे करता था ये चीज नहीं पता थी उसे। ऑलमोस्ट इनका स्कूल खत्म होने वाला था और सभी बच्चों ने सोच रखा था कि आगे इन बच्चों को क्या करना है, लेकिन कनाया ने ये चीज बिल्कुल भी नहीं सोची थी कि उसे क्या करना है। वो थोड़ी सी अपने ही ख्यालों में रहने वाली लड़की थी। कनाया को उसके पेरेंट्स और उसके टीचर्स वगैरह सब गाइड भी करते थे और काउंसिल करके बताते भी थे कि आखिर उसे क्या करना चाहिए। कनाया एक दिन वेट करती ही जा रही थी, लेकिन अब तक भी तकाकी नहीं आया था। काफी देर होने के बाद वो भी निकल जाती है, जहाँ पे रास्ते के अंदर उसे तकाकी की स्कूटी दिखाई देती है और दूर पहाड़ के ऊपर वो खुद बैठा था और वहाँ पे बैठ के किसी को मैसेज कर रहा था, तो वो भी ऊपर चली जाती है और बैठ जाती है। वो बात करने लगती है और कहती है कि ट्वेल्थ खत्म होने के बाद में तुम कहाँ पे जाओगे और तुम्हारे क्या प्लान्स हैं। जहाँ पे तकाकी कहता है कि वो टोक्यो चला जाएगा, वहाँ के किसी कॉलेज के अंदर एडमिशन ले लेगा और इसे ज्यादा उसने नहीं सोचा है। कनाया को ये बात सुन के बुरा लगता है क्योंकि उसे लगता था कि तकाकी एक दिन जरूर बहुत ज्यादा दूर चला जाएगा और होने भी ऐसा ही वाला है, जबकि उसने तो अपने फ्यूचर के बारे में कुछ सोचा ही नहीं है। आखिर वो कितनी बेवकूफ है। जहाँ पे तकाकी उसे बताता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, बल्कि मुझे भी मेरी लाइफ के बारे में कुछ भी नहीं पता, मैं भी बस हमेशा खोया रहता हूँ और इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, बल्कि मैं तो बिल्कुल तुम्हारे जैसा हूँ। अब यहाँ पे तकाकी का फोन दिखाया जाता है, जिस वक्त वो पूरे टाइम फोन के अंदर मैसेजेस टाइप करता है वो सब कुछ उसने किसी को सेंड नहीं किए थे, बल्कि अपने मन की बात लिख के उन सबको डिलीट कर दिया था। ये सब कुछ वो अपनी बचपन वाली लड़की शिनोहारा को लिखा करता था। अब यहाँ पे बैकग्राउंड के अंदर बताया जाता है कि तकाकी ने अपने नए आइलैंड के अंदर शिफ्ट तो कर लिया और स्टार्टिंग के अंदर शिनोहारा के लेटर्स भी आया करते थे, लेकिन धीरे धीरे करके शिनोहारा के लेटर्स आने कम हो गए और एक वक्त ऐसा आया कि जब उसके कोई भी लेटर नहीं आते थे। तो तकाकी को लगता था कि शायद शिनोहारा अपनी लाइफ के अंदर काफी ज्यादा आगे निकल गई है और उसे अब डिस्टर्ब करने का कोई मतलब नहीं है। ये तो थी शिनोहारा की बात, लेकिन तकाकी आज तक भी शिनोहारा को बिल्कुल नहीं भूला था, बल्कि एक ऐसा दिन नहीं जाता था जब वो उसके बारे में सोचता नहीं था। उसके तो सपने में भी शिनोहारा ही थी, यानी कि उसने अपनी पूरी लाइफ उसके साथ में सोच रखी थी। जिसके बाद में सीन कनाया के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। वो ओशन के पास में आई थी सर्फिंग करने के लिए, लेकिन छह महीने से प्रैक्टिस करने के बाद में वो अच्छे से सर्फिंग नहीं कर पा रही थी। कनाया की बड़ी बहन उसे अभी भी यही कहती है कि क्या तुमने कुछ सोचा भी है कि आखिर तुम्हें क्या करना है। जहाँ पे कनाया वही वर्ड बोलती है जो कि उसे ताकाकी ने कहे थे कि उसे नहीं पता कि उसे फ्यूचर में क्या करना है, लेकिन उसे ये पता है कि वो अभी क्या कर रही है, यानी कि वो अपना हंड्रेड परसेंट अभी उस काम के अंदर देगी जो वो बस अभी कर रही है। आखिरकार वो वापस से सर्फिंग के लिए जाती है और इस बार उसके सर्फिंग बहुत ही ज्यादा परफेक्ट होती है। उसके मन में आ जाता है कि फाइनली अब उसमें इतनी हिम्मत आ गई है कि वो तकाकी को बोल सकती है कि वो उसे पसंद करती है। आर्चरी क्लास ऑलमोस्ट खत्म हो गई थी और अब तकाकी आने ही वाला था। यहाँ पे कनाया की हालत बहुत ज्यादा खराब हो रही थी कि आखिर वो कैसे बोलेगी, वो कैसे बोलेगी तकाकी को। तकाकी आ ही गया था और ये लोग स्कूटर की तरफ जा ही रहे थे कि तभी कनाया को समझ नहीं आता कि आखिर वो क्या बोले, तो वो तकाकी का शर्ट खींचती है। तो तकाकी पूछता भी है कि बताओ आखिर हुआ क्या है, लेकिन कनाया में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो ये बात कन्फेस कर ले। दोनों ही अपनी अपने घर जाने वाले थे, लेकिन कनाया को पता चलता है कि उसकी स्कूटी खराब हो गई है। तो तकाकी कहता है कि क्यों ना हम दोनों यहाँ से पैदल ही जाएं और कनाया बड़ी खुश हो जाती है, जिसके बाद में ये दोनों यहाँ से पैदल ही जाने लगते हैं। ना तो ये दोनों बात कर रहे थे और साथ ही में इनके बीच में बहुत ही अजीब सा सन्नाटा था।
कनाया को तो समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर वो कहे क्या। जब कनाया नहीं कन्फेस कर पाती तो इस चक्कर में वो रोने ही लग जाती है, वो इतनी ज्यादा इमोशनल हो गई थी। तकाकी उसे पूछता भी है कि आखिर हुआ क्या है, तो कनाया उसे कहती है कि नहीं नहीं कुछ भी नहीं हुआ है। तकाकी फिर से पूछता है कि प्लीज मुझे बताओ कि क्या हुआ है, और यहाँ पे कनाया अपने मन के अंदर कहने लगती है, वो कहती है कि मुझे माफ करो, आखिर तुम मेरे साथ इतना अच्छा बिहेव क्यों करते हो, मैं तुमसे भीख मांगती हूँ कि मुझसे दूर ही रहो या तो फिर। इसी वक्त ये दोनों ही यहाँ पे एक रॉकेट लॉन्च देखते हैं और कनाया चुप होकर उसी की तरफ देखने लगती है। बिल्कुल ये एक टूटे तारे के जैसे दिख रहा था। कनाया और तकाकी का घर ऑलमोस्ट आने वाला था। कनाया अपने घर की तरफ रुक जाती है और उसे समझ में आता है कि तकाकी के मन में कुछ भी नहीं है, वो यहाँ से अगर जा भी रहा है तो उसके लिए रुक नहीं रहा है, इवन मुड़ के भी नहीं देख रहा है। तकाकी के लिए कनाया बस एक अच्छी दोस्त से ज्यादा और कुछ भी नहीं थी, इसी के कारण वो उसे ज्यादा कुछ बातें वगैरह करता ही नहीं है। कनाया ने सोच लिया था कि जब तकाकी के लिए वो इंपॉर्टेंट है ही नहीं तो आखिर वो उसे बता के भी क्या ही करेगी, और अब वो ये फैसला कर लेती है कि वो कभी तकाकी के सामने कन्फेस ही नहीं करेगी कि वो उसे पसंद किया करती थी, लेकिन वो कभी ये नहीं छोड़ सकती कि वो उसे पसंद किया करती थी और कभी भी नहीं छोड़ सकती ये चीज। वो कनाया यही चीज सोचती सोचती सो जाती है और ऐसे ही सेकंड पार्ट भी यहीं पे खत्म हो जाता है, जिसके बाद कहानी तीसरे पार्ट पे जाती है और इसी पार्ट का नाम है 5 Centimeters per Second. कहानी अब तक 2008 तक पहुंच चुकी थी। तकाकी टोक्यो शहर के अंदर है और वहाँ पे अच्छी खासी डेवलपर की जॉब भी कर रहा है, लेकिन तकाकी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट उसके लाइफ की सिर्फ और सिर्फ शिनोहारा ही थी, जिसे वो आज तक नहीं भुला पाया है। हमेशा अलग अलग मैसेजेस लिखता था, डिलीट करता था, इसी के साथ में अभी तक और ज्यादा खोया खोया हो गया था। पहले तो उसका लेवल कम था, लेकिन अभी वो इतना ज्यादा डिप्रेस रहने लगा है कि उसकी खुद की पर्सनल लाइफ भी वो बिगाड़ रहा था। हमें पता चलता है कि उसकी एक गर्लफ्रेंड भी है जो कि उसके साथ में 3 साल से रह रही है। वो उसे मैसेज करती है और सब कुछ ओवर करने के लिए कहती है, लेकिन तकाकी को उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था। 3 साल से वो लड़की भी बेचारी अकेला ही फील करती थी और आखिरकार उसने तकाकी को छोड़ दिया, लेकिन तकाकी को इस बात से फर्क ही नहीं पड़ा। तकाकी ने अब तक अपनी जॉब भी छोड़ दी थी, बल्कि अब वो खुद अपने घर से ही काम किया करता था। तकाकी घर के अंदर बैठा बैठा ही डिप्रेशन में जाने लगा और कहने लगा कि मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, हर चीजें मुझे बहुत ज्यादा डार्क दिखाई दे रही है, सब कुछ खाली दिखाई दे रही है, मुझे ये नहीं पता कि मैं कहाँ पर हूँ, मुझे ये नहीं पता कि मैं कर क्या रहा हूँ। जिसके बाद सीन यहाँ शिनोहारा पे शिफ्ट होता है। इतने साल बाद के अंदर वो अपने शहर में वापस लौट के आई थी और साथ ही में हमें एक रिंग भी दिखाई जाती है। इसका मतलब ये है कि शिनोहारा सच में बहुत ज्यादा आगे निकल गई थी और इसी के साथ में उसकी एंगेजमेंट भी हो गई थी। अपने पुराने घर पे आके अपने पुराने सामानों को जब शिनोहारा देख रही थी तो उसे अपने वही बचपन का लेटर मिलता है और उसे पढ़ के वो एक बार फिर से पुरानी यादों के अंदर चली जाती है। कहीं ना कहीं उसे तकाकी की हद से ज्यादा याद आती है। शिनोहारा के मन में ये सारी बातें आती है कि जब वो बचपन के अंदर तकाकी के साथ में थी तो कितनी ज्यादा खुश रहा करती थी। शिनोहारा अभी खुश नहीं है और कहीं ना कहीं तकाकी के पास में चली जाएगी। पता चलता है कि इसी के बाद में तकाकी और शिनोहारा दोनों को एक दूसरे का सपना आता है, वो भी सेम टाइम पे, कि दोनों एक साथ में ही घूम रहे हैं। ये दोनों वहाँ पर है जहाँ पे आखिरी बार ये दोनों मिले थे, उस पेड़ के नीचे। साथ ही में इन लोगों का एक सपना भी था कि बस एक बार ये लाइफ के अंदर साथ में चेरी ब्लॉसम देखें। जिसके बाद हम देखते हैं कि शिनोहारा की अब जब शादी वगैरह थी तो वो अपनी शॉपिंग करने के लिए टोक्यो की तरफ जा रही थी। वो एक ऐसे रेलवे ट्रैक से गुजर रही थी जहाँ पे उसने बचपन के अंदर एक पेड़ से गिरते हुए चेरी ब्लॉसम देखे थे, वो भी तकाकी के साथ में। और इसी वक्त बिल्कुल सेम टाइम पे तकाकी भी गुजर रहा था। ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने थे, लेकिन ये दोनों एक दूसरे को ना तो देखते हैं ना ही पहचान पाते हैं। बस दोनों को एक दूसरे की फीलिंग आती है, एक हल्का सा एहसास कि दोनों एक दूसरे के आसपास है और एक दूसरे को क्रॉस करते हुए एक सामने चला जाता है और एक दूसरी तरफ चला जाता है। ये दोनों पलटते भी हैं कि आखिर था कौन वो इंसान। तब तक तो यहाँ पे ट्रेन आ जाती है। तकाकी वहीं पे खड़ा था और शिनोहारा वहां से निकल चुकी थी। तकाकी वहां पे एक स्माइल करता है जैसे कि मानो उसे पता ही था कि ये जरूर शिनोहारा होगी। और इसी के साथ में गाइज ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। जैसा कि मैंने आपको कहा ही था कि ये मूवी बस एक झटके के अंदर खत्म हो जाएगी। इसके बाद के प्रेडिक्शंस हम न जाने कितने सारे लगा सकते हैं। अगर हैप्पी एंडिंग चाहिए तो ये सोच सकते हैं कि ये दोनों एक दूसरे को मिल जाते हैं इसी शहर के अंदर और एक दूसरे के साथ में रहते हैं, या फिर ये भी हो सकता है कि कहीं ना कहीं तकाकी शिनोहारा को भूल जाएगा क्योंकि ऑब्वियसली बात है शिनोहारा की शादी होने वाली है तो वो कनाया के पास में चला जाएगा, या फिर हो सकता है कि ये तीनों ही अपनी अपनी लाइफ के अंदर अकेले अकेले रहेंगे। तो इस मूवी की एंडिंग कुछ भी हो सकती है, लेकिन राइटर डायरेक्टर ने इस मूवी को यूं ही अधूरी छोड़ दिया। तो गाइस आप सभी लोगों को ये इमोशन से भरी हुई मूवी कैसी लगी? कहीं ना कहीं ये मूवी बहुत ज्यादा रिलेटेबल है आज की जनरेशन से, क्योंकि यही चीजें होती है, कोई किसी को पसंद करता है लेकिन वो उसे मिल नहीं पाता। तो गाइज आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।